नमस्कार दोस्तों, GRY2India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो आज जो अपना जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इम्पोर्टेंट mcq series का जो टॉपिक जो है Ethical Hacking। Ethical Hacking से रिलेटेड मोस्ट इम्पोर्टेंट mcq जो एग्जाम की दृष्टि से। तो सबसे पहला क्वेश्चन, किसी सिस्टम को हैक करने के प्रशिक्षण के पीछे क्या नैतिकता है? तो यहाँ पे जो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो है उसका सही आंसर होगा C, to think like hacker and noun how to defend such attack. तो इसका सही आंसर है सी। नेक्स्ट, दूसरे का पासवर्ड जांचने के लिए शोल्डर सफरिंग करना नैतिक अभ्यास है। तो यहाँ जो सेकंड का जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा डी, ए बैड। तो यहाँ पे कह रहा है performing a scheduler suffering in order to check other password is. तो ये क्या होता है, बहुत बुरा होता है, तो मतलब ए बैड एथिकल प्रैक्टिस होती है। नेक्स्ट थर्ड नंबर, अब अनैतिक हैकिंग के लिए सबसे लोकप्रिय स्वचालित उपकरणों में से एक के रूप में विकसित हो गया। तो यहाँ थर्ड का जो सही आंसर वो है मालवेयर, सही आंसर ए। नेक्स्ट, IT संपत्तियों की सुरक्षा के लिए व्यावसायिक संगठनों और फर्मों में उपयोग की जाने वाली तकनीक है। तो यहाँ जो फोर्थ का जो सही आंसर है वो है बी, Ethical Hacking, सही आंसर होगा इसका B. Next fourth number, fifth number जो क्वेश्चन है, Ethical Hacking के कानूनी जोखिमों में व्यक्तिगत डेटा के, के कारण मुकदमे शामिल है। तो यहाँ पे जो फाइव का जो सही आंसर होगा वो होगा डी, डिस्क्लोजर, सही आंसर होगा डिस्क्लोजर डी। किसी भी प्रवेश परीक्षा को करने से पहले कानूनी प्रक्रिया के माध्यम से नीचे सूचीबद्ध कौन से मुख्य बिंदु अनिवार्य नहीं है? तो यहाँ पे जो सिक्स का सही आंसर है वो है D, type of broadband company use by firm, तो सही आंसर होगा इसका डी। सेवन, करने के बाद एथिकल हैकर को कभी भी अन्य पक्षों को क्लाइंट की जानकारी का खुलासा नहीं करना चाहिए। तो सेवन्थ का जो सही आंसर वो है यहाँ पे ए, पेनिट्रेशन टेस्टिंग। नेक्स्ट, साइबर सुरक्षा की शाखा है जो नैतिकता से संबंधित हैं और सही और गलत के बारे में दृष्टिकोण के बारे में विभिन्न सिद्धांत और सिद्धांत प्रदान करती है। तो यहाँ पे जो एट का जो सही आंसर होगा वो होगा C, ethics in black hat hacking. तो ब्लैक हैट जो हैकिंग होती है वो क्या करता है, यहाँ पे साइबर सुरक्षा की शाखा जो नैतिकता से संबंधित है। नेक्स्ट नाइन्थ नंबर, तर्कों और स्थितियों को वर्गीकृत करने में मदद करता है, साइबर अपराध को बेहतर ढंग से समझता है और उचित कार्य को निर्धारित करने में मदद करता है। तो उचित कार्य को जो निर्धारित करने के लिए जो मदद करता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, साइबर इथिक। तो सही आंसर होगा इसका सी। टेन, तो यहाँ पे कह रहा है क्वेश्चन टेन, एक पेट परीक्षा परीक्षा को सुरक्षा मुद्राओं का मूल्यांकन करते समय एक फर्म की, तो एक फर्म की जो है वो क्या होनी चाहिए, यहाँ पे प्राइवेसी होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? प्राइवेसी और सिक्योरिटी की आवश्यकताओं की पहचान करनी चाहिए और उन्हें ध्यान रखना चाहिए। तो इसका सही आंसर होगा बी। इलेवन क्वेश्चन, तो यहाँ पे अगर अटैक को इविल ट्वाइन कहा जाता है तो इविल ट्वाइन किससे कहा जाता है, कौन सा अटैक है यहाँ पे? तो इलेवन का जो सही आंसर होगा rogue access point. Next, password cracking तकनीक के रूप में क्या है? तो पासवर्ड क्रैकिंग टेक्निक जो होती है वो क्या होगी यहाँ पे, वो होगी यहाँ पे अटैक हाइब्रिड, अटैक साइबल और अटैक ब्रूट फोर्सिंग। सही आंसर होगा इसका डी। नेक्स्ट, एथिकल हैकर का प्राथमिक लक्ष्य क्या होता है? तो प्राइमरी जो गोल है एथिकल हैकिंग का वो क्या होता है? रिसॉल्विंग सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी, वल्नरेबिलिटी जो होता है उसका रिसॉल्विंग सिक्योरिटी होती है। नेक्स्ट फोर्टीन, हैकिंग का पहला चरण क्या है? तो हैकिंग का जो सबसे पहला जो चरण है वो कौन सा होता है? स्कैनिंग। सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट, किस प्रकार का हैकर आपके नेटवर्क के लिए सबसे अधिक जोखिम दर्शाता है? तो यहाँ पे जो 15 का जो सही आंसर होगा वो होगा ए, डिसग्रंटलेट एम्प्लॉय। नेक्स्ट, किसी कारण से हैकिंग को कहा जाता है, तो hacking for cause is called, तो हैकिंग को किसी कारण से क्या कहा जाता है? तो वो कहा जाता है हैक्टिविज्म। तो सही आंसर होगा इसका सी। नेक्स्ट सेवनटीन, जब कोई हैकर इंटरनेट के माध्यम से किसी होस्ट पर हमला करने का प्रयास करता है तो किस प्रकार के हमले के रूप में जाना जाता है? तो यहाँ जो सेवनटीन का जो सही आंसर होगा वो होगा C, remote attack. Next, banner हत्याना किसका उदाहरण है? तो banner grabbing is example of what, तो ये किसका एग्जाम्पल होता है? ये होता है पैसिव ऑपरेटिंग सिस्टम फिंगरप्रिंटिंग का। तो सही आंसर होगा इसका D. Nineteen, TCP RST command क्या करता है? तो यहाँ पे जो टीसीपी आरएसटी कमांड है वो क्या करता है? वो करता है reset the TCP connection. Next, इसका सही आंसर सी। नेक्स्ट ट्वेंटी, सभी फ्लैग सेट वाला पैकेट किस प्रकार का स्कैन है? तो यहाँ पे कह रहा है a packet with all flag set is which type of scan. तो यहाँ जो ट्वेंटी का जो सही आंसर होगा बी होगा, एक्स मास। नेक्स्ट, एक हमलावर पोर्ट 137 पर स्कैन क्यों करना चाहेगा? तो यहाँ जो 21 का जो सही आंसर है वो है B, to discovery a target system with the net BIOS null session vulnerability. तो सही आंसर होगा इसका बी। नेक्स्ट 22, सुरक्षा नीति लागू करने का सबसे अच्छा कारण क्या है? तो यहाँ पे जो 22 का सही आंसर है वो है यहाँ पे D, it's remove the employee responsibility to make judgement. Next, ethical hacking शब्द का क्या अर्थ है? तो यहाँ 23 का जो सही आंसर है वो है B, someone who is using his या her skill for defensive purpose. Next, दो बुनियादी प्रकार के हमले क्या है? तो दो बुनियादी प्रकार के जो हमले है वो है पैसिव और एक्टिव। तो सही आंसर 24 का जो होगा वो कौन सा होगा? डी। नेक्स्ट, एथिकल हैकर और क्रैकर के मुख्य अंतर क्या है? तो उनके बीच जो मुख्य अंतर है 25 का जो सही आंसर होगा वो होगा B, the ethical hacker has authorization from the owner of the target. Next, किसी संदेश को पेशेवर या नैतिक रूप से हैकर करने की प्रक्रिया कहलाती है। तो हैक करने की जो प्रक्रिया क्या कहलाती है? किसी संदेश के मैसेज पर और नैतिक रूप से हैक करने की प्रक्रिया। तो जो प्रोसेस होती है वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है पेनिट्रेशन टेस्टिंग। सही आंसर होगा इसका ए। Ethical Hacking को किस रूप में जाना जाता है? तो Ethical Hacking को किस रूप में जाना जाता है? यहाँ पे सही आंसर होगा A and B. Next, ethical hacking के क्या फ़ायदे हैं? Ethical Hacking का जो फ़ायदा है वो क्या है? यहाँ पे ये जो दे रखे सभी perform penetration testing, increase security computer network, it use test how good security in your network, it use to recover the last lost for information specially when you lost your password. तो यहाँ पे ये सभी जो होता है क्रिएट करने के, यहाँ जो आंसर होगा Ethical Hacking का जो प्रॉफिट का, तो यहाँ होगा all of the above. 29, penetration tester द्वारा सबसे पहले किस करेक्टर का प्रयोग किया गया? तो यहाँ पे जो 29 का सही आंसर है वो है ए, सिंगल कोट। नेक्स्ट, एक हैक्टिविस्ट वो है जो, तो हैक्टिविस्ट जो होता है कौन होता है यहाँ पे? तो वो होता है यहाँ पे hack computer website in attempt to promote a political ideologies. तो सही आंसर होगा इसका बी। 31, पेन टेस्ट के किस चरण में स्कैनिंग की जाती है? तो यहाँ थर्टी फर्स्ट का आंसर है यहाँ पे बी, प्री अटैक के अंदर। नेक्स्ट, एक एसी के स्कैन से एक खुलासा बंदरगाह से क्या आप वापस आएगा? तो एसी की जो स्कैन होता है इससे जो वापस रिटर्न जो होगा वो क्या होगा? वो होगा आर एस टी। सही आंसर है इसका सी। नेक्स्ट, आपका लक्ष्य सिस्टम फायरवॉल के पीछे है। हैपिंग का उपयोग करके आप एस वाई एन पैकेट को एक हॉप काउंट के साथ भेजने के लिए तैयार करते हैं जो होस्ट तक पहुंचने में सक्षम है। फिर आप पैकेटों को 1 से 1024 तक पोर्ट नंबर के साथ भेज दें। तो आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं? तो यहाँ 33 का जो सही आंसर होगा वो होगा यहाँ पे बी, फायर वॉल्किंग।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा distributed denial of services attack का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो डिनायल ऑफ सर्विस का जो सबसे अच्छा वर्णन करता है वो कौन सा है यहाँ पे? A DoS carried out by multiple system. सही आंसर होगा इसका ए। नेक्स्ट 35, SSID प्रसारण को बंद करने के लिए दूसरा शब्द क्या है? तो जो दूसरा शब्द है वो कौन सा है यहाँ पे? SSID cloaking. Next, SSID की अधिकतम लंबाई कितनी है? तो SSID की जो अधिकतम जो लंबाई होती है वो कितनी होती है? 32 करेक्टर। सही आंसर होगा यहाँ पे सी। नेक्स्ट, कौन सा वायरलेस मोड बिना एक्सेस पॉइंट के मशीनों को सीधे ही एक दूसरे से जोड़ देता है? तो उसे क्या कहा जाता है यहाँ पे? तो वो होता है एड हॉक। सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट, वो प्रक्रिया जिसमें एक हैकर पता लगाने से बचने के लिए अपने निशान को कवर करता है, स्वामित्व वाली प्रणाली का उपयोग करना जारी रखता है, हैकिंग के सबूत को हटा देता है या कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए। तो यहाँ जो 38 का जो सही आंसर होगा वो होगा यहाँ पे A, covering track. Next 39, भेद्यता के माध्यम से एक IT प्रणाली की सुरक्षा को भंग करने का एक सुरक्षित तरीका। तो यहाँ पे जो 39 का जो सही आंसर है वो है C, exploit. Next, ethical hackers का एक समूह जो भाड़े के लिए सुरक्षा ऑडिट करता है। तो यहाँ जो 14 का जो सही आंसर होगा वो होगा टाइगर टीम, सही आंसर डी। नेक्स्ट, एक ऐसा वातावरण या स्थिति है जो सुरक्षा के संभावित उल्लंघन का कारण बन सकती है। तो यहाँ 41 का जो सही आंसर है वो है डी, थ्रेट। नेक्स्ट, एक IT प्रणाली उत्पाद या घटक जिसे एक आवश्यक सुरक्षा मूल्यांकन की पहचान अधीन किया जाता है। एक IT प्रणाली उत्पाद या घटक जिसे एक आवश्यक सुरक्षा मूल्यांकन की पहचान या अधीन किया जाता है। तो यहाँ 42 का जो सही आंसर है वो है टारगेट ऑफ इवैल्यूएशन। नेक्स्ट, अच्छे लोग जो रक्षात्मक उद्देश्य के लिए अपने हैकिंग कौशल का उपयोग करते हैं। तो यहाँ 43 का जो सही आंसर होगा वो होगा बी, वाइट हैट। नेक्स्ट, यह सुनिश्चित करता है सिस्टम के अधिकृत उपयोगकर्ताओं के पास सिस्टम में जानकारी तक समय पर निर्बाध पहुंच है। तो यहाँ 44 का जो सही आंसर होगा वो होगी अवेलेबिलिटी, सही आंसर सी। नेक्स्ट, सैन्य और या आर्थिक लाभ हासिल करने के लिए सैन्य या सरकारी नेटवर्क, संचार प्रणाली, पावर ग्रिड और वित्तीय समुदाय सहित किसी राष्ट्र के सूचना बुनियादी ढांचे पर हमला करना। तो यहाँ 45 का जो सही आंसर है वो है सी, इंफॉर्मेशन वेयरफेयर। नेक्स्ट, उपयोगकर्ता की पहचान के लिए साक्षी या पुष्टि और मिलान है। तो यहाँ पर जो 46 का जो सही आंसर है वो है ऑथेंटिकेशन।
नेक्स्ट, प्रोग्राम जैसे वायरस, ट्रोजन हॉर्स और वर्म्स जो सक्रिय होने पर सूचना प्रणाली को नुकसान पहुंचाता है। तो 47 का सही आंसर है वो है A, malicious code. Next, backdoor, rootkit और ट्रोजन हॉर्स के साथ उनकी विशेष पहुंच हासिल करके अन्य हैकर्स या सुरक्षा कर्मियों को सिस्टम में सुरक्षित करना, तो वो क्या कहलाता है यहाँ पे? वो होता है हार्डनिंग। हार्डनिंग जो होता है वो क्या करता है यहाँ सुरक्षा कर्मियों को सिस्टम को सुरक्षित करना। नेक्स्ट 49, क्या हैकर्स के बीच ये धारणा है कि कुछ करने लायक है या दिलचस्प? तो यहाँ 49 का जो सही आंसर है हैक वैल्यू, सही आंसर होगा ए। नेक्स्ट, एक हैकर है जो कॉलिंग कार्ड नंबर चुराने, मुफ्त फ़ोन कॉल करने, बीपीएक्स पर हमला करने और अवैध रूप से संचार उपकरणों तक पहुंच हासिल करने के लिए संचार प्रणाली पर ध्यान केंद्रित करता है। तो यहाँ जो 50 का जो सही आंसर होगा वो होगा प्रेकर। प्रेकर जो होता है वो क्या करता है यहाँ पे कॉलिंग कार्ड नंबर चुराने, मुफ्त फ़ोन कॉल करने, बीपीएक्स पर हमला करने और अवैध रूप से संचार करने का उपकरण पर पहुंच हासिल करता है। तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा इसका बी। तो आज के इस इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।